ब्रिक के बाद आपका स्वागत है मृजना के अंतरगर्ट विकासखंट भोरंज की जिंजकरी गाउं में किसान मेले का योजन किया गया मेले में 400 किसानों ने भाग लिया योजना के अंतरगर्ट गाउं को आदर्श गाउं भी चुना गया है गाउं के 62 परिवारों को 338 मृजना के बीज की मिनिकिट भी परदान की गई मृजना के अंतरगर्ट विकासखंट भोरंज की जिंदकरी गाउं में किसान मेले का आयोजन की आगया मेले में 400 किसानों ने हिसा लिया योजना के अंतरगर्ट जिंसकरी गाम को आदर्श काम चुना गया था गाम के 62 परिवारों को 338 मृजना स्वास्तिया कार्ट बित्रित किये गई मेले में किसानों को कृशी संबंदी सभी जानकारिया परदान की गई था उपस्तित किसानों को बिवा के और से निशुलक भिंडी फ्रांसमीन के बीज़ की मिनी किट भी परदान की गई मेले में उपादेक्ष पंचेट समीती भोरंज सूरेश सोनी बतार मुख्यतिती उपस्तित रहे उन्होंने परदरशनी का अब लोकन करने की उपरांत किसानों को संबोधित करते हुए कहा कि मिरिदा परशिक्षन करवा कर किसान रासायनिक खादों की मातरा फ़सल के अंसार परयोग कर कम लागत में अधिक पैदाबार प्रापत कर सकते हैं उन्होंने कहा कि ऐसे मेलों से किसानों को गाम स्तरवर ही खेती आदुनिक टक्निकों के बारे में जानकारी प्रापत होती है। करना और प्रदेश की सिरकार का जो दोजारबाई का लक्षय है। प्रदेश में कुई तरह अंडुक्शन प्राक्रिजिक खेती करना इसे प्रदेश का प्रदक्ति उशाल और स्वस्थ होगा। यह बहुत ही अच्छी पहल है। करिशी उपने देशक कुलदीब बर्मा ने मुख्या दिती का स्वागत किये तथा बीवागी योजनों की विस्तार से किसानों को जानकारी देते हुए। उनका लाव उठाने का आहवान किया। उन्होंने मृदा स्वास्ते योजनों की जानकारी देते हुए बताया कि मृदा प्रशिक्षन से फसलों में रासानिक खादों के परयोग की सही मातरा निरदारित होती है। उस पर अमलिक भूमी के सुधार तथा उसे उपजाव बनाने का सही डंग पता चलता है। बकिसानों की आर्थिकी सुधाने में भी उनकी मदद मिलती है। उन्होंने बताया कि अधिक पैदावार के लिए बीवाग के मादियम से अपने खेतों की मिटी का आवशे की रूप से मिर्दा प्रशिक्षन लेवोट्री मिलपूर में जांच प्रशिक्षन करवाएं तथा उसी के अनरूप फसलों का चेयन करें। अम्रिदा स्वस्थ्य कार्ड के अंतरकर जन्जक्री गौव में आज एक किसान में ये काहिए उज़ब किया गए है। और स्वस्थय का मुलिदा स्वस्थय कार्ड से सिलम भी सब भी जानकारिया जो है किसानों को परधान की। अपनाने के लिए पूतसाहित भी किया। उसकी 9 केजी की एवरेज आई है। ग्यों जो है वो अलग अलग किसम की उसका अलग अलग नतीज़ा है। आठ पॉइंट पांच केजी भी है। नौ केजी भी है। नौ कॉइंट दो केजी भी है। ने लिखा हुआ है। और उसके अनुसार हम एग्रिक्रेटर्टर्टर्टर्ट डीडी ओफिस में भीजते हैं। ब्लॉक में समसाब के ओफिस में भीजते हैं। और जो ब्लॉक के छोटे आफिस हैं बहां पर भीजते हैं। और इस स्वाइला हेल्थ कार्ट की बीच में जिसकी कमी है। उस कमी को हम गोबर द्वारा यह जो उसमें जरूरत परती है। जरूरत के नुसार बो डाली जाती है। और उसमें खर्चा कम आता है। और अधर्श योजना के अंपरगप जिंज करी गाउं में जो है। जो यह क्रिशी कार 338 जो यह मरीड़कार जो बनाएगी है। इसमें नुमनों को मुरी अप्रिक्शन प्रयोक्साला के लिए टैस्ट के लिए हम पूर्प देद गाउं जो जिसके बाद इनको जिंज करीके जो किसा ने उनमें भी तर्थ किया गिया। जिसके अग्लॉड इंग जो यह क्रिशी विवार्थ से सवंधित करमचारी है। जिनों ने क्रिसी करने के जो तरीके बताई वो सभी जो जिंजरी करामवासी हैं वो अच्छी केती की कुफस कर रहे हैं और काफी मेहनती लोग हैं इनों ने अपनी मेहनत से बहुत जो सब्जियों का उपादन किया हैं वो आज जो यहां एक्जिवीशन प्रदशनी लगाई हुई है वो इसमें हमें बहुत खुसी हो रही है कि जो जिंजरी काओं के जो किसान हैं वो इसमें ज्याद से ज्यादा इंटरस्ट ले रहे हैं और जो क्रिशी भीवाग दोरा हमें गार्ड और साहिल जो चेकिंग की ये मिटी उसके दोरा जो टेस्ट करके जो फर्म मिले हैं वो हमें मिले हैं और क्रिशी जो हम उसके दोरा ही उनके बताय हुए कि नदेश अनुसार ही हम क्रिशी के बीच में काम कर रहे हैं अता उसके बीच में जो है काफी प्रुग्रेस और उंती उसमें हो रही है जो भी क्रिशिव विवाद वारा ने हमें घ्यान दीया है यह जो हमारी मिट्टी टेस्ट होई विवाद के आदमी हमारे साथ पे जब हम खेतों से मिट्टी लेकर आएं उसके बाद इस मिट्टी को हमिरपुर में जमा कराया गया उसके बाद हमें सौइज रथकार विवाद की तरब से मिले हम उनके अनसार ही खेतों में खातें डाल रहे हैं और उसी निमा अनसार खेती बारी कर रहे हैं इससे हमें काथी विवाद का भी सेहुग रहा और विवाद को गोड़ वालंगा भिश्योग्राव जो शेल्थ होड़ा हमें दिये गए हैं विवाद गोरा उनकी मिटी हमने पेपियों से ले जाकर के हम इपर ने गठी दी दी उसके बाद उनका टेस्ट हुई और उनको हेल्थ कार्ट दिये हमारे हमारे पास इन्होंने वि प्रिष्योग्राज से खेती बाड़ी कर रहे हैं और विवाद हमारा पूरा सेहो कर रहा है और हम विवाद की सेवा कर रहे हैं ब्रावर की और अच्छी फसले उत्पन हो रही हैं इस मौके पर ग्राम पंचायत पानवी की परदान कंचिन ठाकुर्ब पंचायत सदस्या तथा ग्राम पंचायत सहानवी के परदान संजीवन पतियालव सदस्या क्रिशी बिशेवाद बिशेशक भूरंज बिपन शर्मा क्रिशी मृदा प्रश्यक्षन अधिकारी हमिर पू प्राव क्रिशी विवा की अधिकार्यों ने शेर्कत की